दोस्तों अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, साथ ही साथ बगल में आएगा बेल आइकन, उसको प्रेस कर लीजिए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। और अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक बटन को प्रेस करके लाइक कर लीजिए ताकि हर टेक से रिलेटेड वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड ujjwal बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने channel guide for tech Ujjwal में। दोस्तों एक फोन लॉन्च हो गया जिसका नाम है Redmi Note eight Pro। तो मैं दोस्तों यहां पर कुछ इसके ऊपर ओपिनियन देना चाहता था अपने कि आखिर में फोन कैसा है और क्या मतलब अच्छा फोन है या खराब है या घटिया है। मैं अपने ओपिनियन देना चाहता था। छोटी सी वीडियो होगी लेकिन मैं इस टॉपिक को कवर करना चाहता था। तो एटलीस्ट वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। चलिए जान लेते हैं। दोस्तों अगर बात करते हैं यहाँ पर Redmi की तरफ से, मतलब आप कह सकते हो लॉन्च किए गए Note eight Pro की, तो ये फोन बेसिकली अपना जो सेगमेंट है इसका ये अलग ही सेगमेंट है, मतलब कम प्राइस में काफी ज्यादा स्पेसिफिकेशन आपको प्रोवाइड कराती है ये सेगमेंट, आप कह सकते हो या सीरीज का आप कह सकते हो। मतलब जब भी आता है तो बेस्ट रहा, मतलब बेस्ट साबित होता है। तो यहाँ पर आपका Redmi Note eight Pro में आपको प्रीमियम आप कह सकते हो मिड रेंज फोन देखने को मिल जाता है, जिसमें कि MediaTek का जी नाइंटी टी प्रोसेसर देखने को मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पर चौंसठ मेगापिक्सल का क्वाड कैम देखने को मिल जाता है, सेटअप मिल जाता है, जो कि आपको चौंसठ मेगापिक्सल का मिलता है एक, एक सेंसर, एक आठ मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है, एक दो मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है और एक और दो मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिलता है। मतलब क्वाड कैमरे मिलते हैं। फोटोज बहुत क्रिस्पी आने वाली है। बीस मेगापिक्सल की आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है और दोस्तों यहाँ पर आपको अठारह वॉट्स का यहाँ पर आप कह सकते हो चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। चार हज़ार मतलब पांच सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलती है और six point five three inches का full H D plus display देखने को मिल जाता है, जो कि nineteen point five to nine का एस्पेक्ट रेशियो देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पर जो डिस्प्ले है उसके ऊपर नॉच के साथ आपको देखने को मिलती है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। प्राइसिंग की अगर बात करें तो छह G B RAM sixty four G B storage की है पंद्रह हजार रुपए, छह G B RAM one hundred twenty eight G B storage की है सोलह हजार रुपए और आठ G B RAM one hundred twenty eight G B storage की है अट्ठारह हजार रुपए। तो ये कुछ प्राइस सेगमेंट रखा गया है। अब इसमें मेरे ओपिनियन क्या है दोस्तों, ये जो फोन है ये रियल में बहुत ही तगड़ा फोन है। एटलीस्ट इस प्राइस रेंज में आपको छह जीबी रैम मतलब पंद्रह हजार में छह जीबी रैम, ऊपर से quad camera, Corning Gorilla Glass five का protection, full H D plus display और इतना नहीं साढ़े चार हजार एम एच की बैटरी और आपको MediaTek का जी नाइनटी टी प्रोसेसर मतलब एक गेमिंग प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है। तो एटलीस्ट आप ये कह सकते हो कि आपकी बार जो मतलब Redmi का Note eight Pro आया है वो इस मार्केट को हिला के रख दिया है। अब मेरा यहाँ पर जब भी कोई भी ओपिनियन होगा कि बेस्ट फोन कौन सा है इस सेगमेंट में सोलह सत्रह हजार में, तो Redmi का Note eight Pro ही नाम आएगा। तो जितने लोग सोच रहे हैं यार कि Redmi का Note eight Pro Pro लें या किसी और Realme Realme की तरफ से जाएं, तो अगर मैं Realme versus Redmi करूँ तो यहाँ पर Redmi का जो फोन होता है वो टफनेस अलग होती है और इस फोन में मतलब जो क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी शायद अभी कोई और ब्रांड आपको प्रोवाइड ना कर पाए। तो Redmi का Note eight Pro मेरे ओपिनियन से one of the best phone है और इसकी जो प्राइसिंग रखी गई है वो हर एक यूजर्स को मतलब अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। तो जो लोग सोच रहे हैं कि यार आखिर में फोन कैसा है या लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो दोस्तों मैं आपके साथ हूं, आप इस फोन को परचेज करिएगा।
जब भी आपको परचेज इसको करना हो और आप नीचे कमेंट करके बताइए कि आपका Redmi का Note eight Pro जो लॉन्च किया गया Redmi की तरफ से, तो क्या आपको इस पसंद आया या नहीं पसंद आया, मेरे साथ शेयर करना मत भूलिएगा। मैं मेरी तरफ से मेरे को मतलब बिल्कुल आपने बता दिया कि आप ऐसे काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि सर ये घटिया फ़ोन है या इसमें प्रोसेसर अच्छा नहीं है या ये वो, तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, फ़ोन काफ़ी दमदार आया गया और one of the best mid range आप कह सकते हो फ्लैगशिप फ़ोन आपको देखने को मिल जाता है। मतलब मिड रेंज में फ्लैगशिप फ़ोन देखने को मिलता है, premium mid mid range phone आप कह सकते हो। दोस्तों अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसमें रोजाना टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।